आपका हमारे चैनल में आपको बता दे कि एक बार फिर से देश के प्रधान मंत्री नरेंदर मूदी जनता की पसंद में एक बहतर प्रधान मंत्री के तौर पर निकल कर सामने आये है ऐसा क्यों निकल कर ये बात आई है सामने आखिर इस बार कौन सा बड़ा काम उन्होंने किया है इसके बारे में आये जरा विस्तार से जान लेते हैं बताते कि चार राजियों और एक केंद्र शासित प्रधेश में चुनाओ के एक साल बाद भी जन्मानस के बीच प्रधान मंत्री नरेंदर मूदी की लोक प्रियता और साथी साथ प्रधान मंत्री पद के लिए पसंदिदा चेहरा सिर्फ और सिर्फ वही बने हुए है यानि लोग उने काफी जादा पसंद कर रहे हैं, आदर कर रहे हैं, सम्माद कर रहे हैं और साथ ही साथ एक बार फिर से प्रधान मंत्री के तौर पर सिर्फ और सिर्फ देश के प्रधान मंत्री जरेंदर मोधी को ही देखना चाहते हैं दूसरी और राहूल गांदी की अगर बात करें दिली के बुके मंतिया अडवेंद केट जीवाल की बात करें तो वो प्रधारबते जरेंदर मोधी से काफी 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 पीछे है वानिक कई पायदान जो है वो नीचे की तरफ है यह चार राज आसब पशिमंगाल तमिल विधाल सबा चुना हुए थे मोधी उन्हें सभी राज्यों में केंदर शासित प्रदेशों में प्रधार मंत्री के पद के लिए पहली पसंद है जहां पिछले साल चुना हुए थे हाला कि तमिल नाडू और केरल में राहूल गांदी पीम के पसंदिदार चेहरे के रूप बता दे कि इन पांच राच्यों में केंदर शासित प्रदेशों में लगभग 120 लोग सबा सीट हैं और असम पुझुचेरियों और पर्षिमंगाल में बाच्पा की तागत लगातार बढ़ रही यानि लगातार इनके तागत में इनके शक्ते में इजाफा देखने के लिए जबकि कॉंग्रिस तमिलनाडू में गडबंदन सयोगी है और केरल में विपक्ष में हैं यह पूचे जाने पर कि आपको क्या लगता है कि प्रदान मंत्री नरेंदर मोधी के लिए सबसे उपयूक्त उमिद्वार कौन है कि 2024 में एक बाद फिर चुनाओं होने वाले हैं और राहूल ने मोधी का समर्थन किया उनके उसके बाद केजरिवाल को 11 जो 62 प्रतिशत राहूल गांदी को 10.7 प्रतिशत का समर्थन मिला केरल में जहां से राहूल गांदी 2019 में लोग सबाचनाव जीत वहां पर 28 प्रतिशत उदारदाताओं ने कहा कि प्यम मोधी उनकी प्रतारमंति नेından डरdo लेका लिए वहीं ने करते में सबसे सुटेवल बताया सबसे बढ़ी और सबसे पहली पसंद जो है वह प्यक्तिशत को लेकर लगातार जो है इसे लेकर तैयारिय आं और तरह कर dangerous बड़े बड़े वादे करते नजर आ रहे हैं लेकिन इन सभी के बीच आप होता है इन सभी को पीछे छोड़ कर कोई आगे चल रहा है तो वो प्रधान मत्रीपत के लिए एक बार फिर से नरेंद्र मोदी जी का चहरा चल रहा है बता दे कि रहूल गादी क्या जो आप देख सकते हैं चिंतर शिविर वो लेका रहा है चिंतर शिविर में कई सारे मुद्वबाबाद की 2024 के लिए रणीती तयार की उन्हेंने कहा कि हमें लोगों के बीच जाना होगा उनके बीच जाकर बैठना होगा समस्या का समधार निकाल होती है जब पंजाब में विदानसभा चुनाओं होने थे उस वक्त भी जो है राहूल गांदी विदेश यात्रा पर निकल गया और एक बार फिर से 2026 के चुनाओं और करीब आते नजर आ रहे हैं जादा वक्त नहीं बचा लेकिन इसके बावजूद इनके विदेश यात् राचित करेंगे जिससे विपक्ष के ऊपर कुछ असर पड़ेगा तो वो कई सारे बेतों के बाते लेकर आते हैं अलग-अलग मुद्धे उठाते हैं जिनका कोई लेना देना नहीं होता है चाइना का मुद्धा पाकिस्तान का मुद्धा कभी किसी और चीज का मुद्धा जब सवाल पूछने होते हैं तो अजीव सवाल पूछते हैं, Twitter handle, पर अलगल तरीके के tweet उनके लिए मिलते हैं, तो कई सारी कमिया जो है वो राहूल गांधी में देखने के लिए मिलती है आई दुन उनका मीम बन जाता है या फिर शोचल मीडिया पर उनका छोटे-छोटे क्लिप्स वाइरल होने लगते हैं कभी कहते हैं जंता ने मुझे बहुत लटाड़ा कभी कहते हैं कि जंता ने उनकी सत्ता थी आपसी कला के वज़े से पंजाब में भी उन्हें सत्ता गवानी पर ही आप जो है कहीं पर बची कुछी जगा उपर उनका स्तित्व बचा है लेकिन अस्तित्व को बचाने में भी काफी जादा मुशक्कत करनी पड़ है सोनिया गांधी को क्योंकि राहूल प्रदेश देख्ष रच चुक है इसके बाब जुद नवजो सिंग से दुक अब एक साल की जील हो चुकि तो एक के बाद एक जो है बड़ा जटका कोंग्रेस को लगता नजरा है के रल में उनका हाल ऐसा बेहाल अथी स्प्रतिशत लोग जो है विधार मंतरी पद के लिए नरेंदर मोधी को पसंद कर रहा है फिर राहूल गांदी का नंबर आ रहा है आने वाले वक्त के साथ यह और घटता चला जाएगा क्योंकि वह वहाँ पर भी जनता से इंट्रैक नहीं कर रहा है वहाँ पर भी जनता से जाकर उनसे बात करके उनके समस्या सुनना नहीं उन् पहली रिखना, उन्हें कई और यूके जाना है, तो यह हमेशा से एक दिक्कत जो है, राहुल गांधी और कॉंगर्स के साथ रही है, कि राहुल गांधी विदेश चले जाते हैं, और फिर उनकी विदेश यात्रा से जुड़े सवालों को कवर अप करने के लिए कॉंग्रेस के कई नेताओं को सामने आना पड़ता है और जवाब देनी पड़ती है साती हैं आपको पड़ती के बात करें अर्विंदकेजीवाल की तो अर्विंदकेजीवाल का हाल भी काफी देखने के लिए मिल रही है तो कही न कही दिली में जो है इनकी सरकार है और यहाँ पर यह ववस्ता चर्मर आ गई है पंजाब में भी बड़े वादे किये थे सत्ता में तो आ गया लेकिन वादे नहीं पूरे कर रहे हैं आते ही किसानों का विरोथ देखने के लिए मेला आंजनता विरोत पर दसन कर रहा है किसान साडक पर उतराएं हैं चंडीगर में विरोध पदशन करने के लिए तयार है, कई सारे मुद्धे उठाया जा रहा है, इलेक्ट्रिसिटी का मुद्धा वहाँ पर भी काफी तेज बना हुआ है, 300 यूनिट इलेक्ट्रिसिटी देने की बात कही थी, उसका भी कुछ नहीं किया, ड्रॉग माफिया खत में है, दिल्ली और पंजाब वहां की जनता असंतुष्ट है, उत्राखंड में तो आपने देखा है कि किस तरीके से जुस्य मुविद्वार है, उने कितनी जादा भीड, जै आठ दस लोग उनके पीछे चल रहे थे, उनकी बाते सुनने के लिए कोई वहाँ नजर भी नही और बिफल नजर आ रहे हैं काफी और सफलता एनके हात लग रही है, खालीस्तानी मुद्ए से भी हिमेच को काफी जदा नुकसान पहुचा है, जै भी खालीस्तानी बाते हैं तभी अर्विन केज्रिवाल का नाम आया है заб स्टालिक को फिर से तोलं प्कड़ने का मौका पराइक का इमेंज हो केम बात करें तो रविंदेच्जि वियल का हुआ है और पंजाब में लिए गए कि अाको कि दूनों को बैलेंस नहीं कर रहा है फिर उन्हेंने सौंग भी लॉंच कर दिया कि अब जो है देश को ममताव एनरजी चाहिए और उसके बाद फिर जो है ममताव एनरजी के राशनकार में बंगाल का हाल किस तरीके से हो गया है इसकी एक जलक पाने के लिए आप शुबेंदू अधिकारी के ट्विटर हैंडल पर जा सकते हैं और वहाँ पर उनके द्वारा किये गए ट्वीट्स साथ देख सकते हैं क्वेंदु अदिकारी ट्वीट करते हैं वो कहीं न कहीं बंगाल की काली सचाई को सामने रखता है जिस तरीके से बंगाल में जन्यांत कर अंब कितने परिशानी हो रही है उसकी काली सच्चाई को बया करता है, तो आप साथ तोर पर समझ सकते हैं कि राउल गांदी का भी हाल बेहाल है, केज रिवाल का भी हाल बेहाल है, ममताव एनरजी बड़े सपने देख रही है, गाने लॉंच कर रही है, लेकिन ममताव एनरजी का भी हाल काफी जादा बेहाल ह अब इन सब के बीच एक और जो चीज निकल कर सामने आती है जो भाजपा के कटर विरोधी है वो है महाविका सगाडी की सरकार जिसमें शरत पवार कह लीजिए उदव ठाकरे के लीजिए लेकिन इनका भी कोई चांस नजर नहीं आता है उदव ठाकरे के मंत्री कहते हैं दोज दोड़ को इसकोल भी चांस नहीं बन रही है यानि सावत और पर प्रधान मंत्री प्रस्थ के लिए एक बार फिर से सबसे सुटेबल सबसे योग यागर कोई कांड़िट है तो वह प्रधानमति नरेंद्र मोदी है और यह हम नहीं ये सी वोटर्स और यह जनता कह रही है यह जनता जो है बता रही है और इनकी पहली पसंद प्रधार मंतरी नरेंद्र मोदी जहें ऐसे में हमने आपको इस पूरे मामले के बाड़े में बड़े ही विस्तार से बताया है इस मामले को आपने जान और समझ लिया है और अब इस पूरे मामले पर आप झाल